हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं किशन लाल और आप देख रहे हैं RJ Kishan education यूट्यूब channel. जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव आ जाएगा। जैसा कि आप सबको मालूम है, रेगुलर शाम साढ़े आठ बजे आर्मी स्पेशल टारगेट बैच जो 21 2021 का हमने शुरू किया था, उसकी लाइव क्लासेज रेगुलर चल रही है। आज हम बात करने वाले हैं आर्मी का एक ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर हल करवाने वाले हैं पूरे पचास प्रश्नों के साथ। तो आपको टारगेट देता हूं चालीस प्लस का, और आप अपनी तैयारी को परख सकते हैं इस पेपर के माध्यम से, क्योंकि ये एक ओरिजिनल पेपर है जो कि आपको पता है 27 दिसंबर को दो तीन पेपर हुए थे, आपको पता है सब में यही पेपर आया था। ये शिलोंग भर्ती का पेपर है और बाकी एक दो जगह और भी ये सेम ही पेपर आया था। 27 दिसंबर को जिनका पेपर हुआ था वो अपनी आंसर की भी मैच कर सकते हैं, और जिनका आगामी आर्मी का पेपर है वो इस पेपर के माध्यम से अपनी तैयारी को परखना है। तो अंत में आपको कमेंट करके बताना आपके कितने क्वेश्चन राइट होते हैं। और ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर क्योंकि कई विद्यार्थियों को कंफर्म नहीं हो पाता है, इसलिए ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर की मैं थोड़ी सी फोटो दिखा देता हूं आपको, ताकि आपको भी पता चल जाए ये एक ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हैं, ये सारे क्वेश्चन जो दिखाई दे रहे हैं मैं आपके लिए टाइप करके ले आ गया हूं, क्योंकि उसमें साफ नहीं दिखाई देगा, इसलिए मैंने टाइप करवा लिए। हालांकि टाइप मैंने कल ही करवा लिए थे। कल आपको पता है थोड़ी सी मेरी तबीयत खराब होने के कारण कल शाम साढ़े आठ बजे मैं क्लास नहीं ले पाया था। और आपको बता दूं एक जनवरी नव वर्ष के उपलक्ष्य पर हमारी ई बुक लॉन्च होने वाली है, तो सभी विद्यार्थियों को एक जनवरी को मैं लाइव आकर बता दूंगा आपको ई बुक कैसे मिलने वाली है। और कल हो सकता है इस ई बुक को मैं रिव्यू कर दूं, यानी ई बुक के अंदर क्या क्या मिलेगा उन सब का रिव्यू मैं कल कर सकता हूं, कल शाम साढ़े आठ बजे। तो सभी विद्यार्थियों को कल भी लाइव आना है। चलिए दोस्तों बिना देरी के सेशन की तरफ बढ़ते हैं, साथ साथ लाइव चैट में जवाब देते रहना ताकि आपकी तैयारी का भी पता चल पाए। और आप देख लेना हमने जो क्लासें करवाई उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आया, एकदम एक्यूरेट हम बात कर लेते हैं। रीजनिंग के क्वेश्चन भी सेम हमारे ई बुक, पिछली ई बुक मान लो या जो भी मैंने क्लासेज लगा रखी है उन्हीं से आया है। क्वेश्चन नंबर एक आपको दे रखा है, निम्न में से कौन सा भारत के लोह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं? हम बात कर लेते हैं तो आपको पता होगा बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। ज्यादा मैं एक्सप्लेन आज नहीं करूंगा क्योंकि जल्दी जल्दी करेंगे, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, आपको चेक कर लेना है। अगला क्वेश्चन नंबर दो आपको दे रखा है, साइकिल का आविष्कार किसने किया था? आधुनिक जो साइकिल का रूप है उसकी बात करें तो आपको पता है मैकमिलन ने किया था। किसने? आपको पता है पीछे मैंने क्वेश्चन भी कराया, मैकमिलन ने किया था, बिल्कुल शानदार। लेकिन आपको मैकमिलन ऑप्शन में नहीं दे रखा है तो क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे ना, बेरन कार्ल फोन ड्राइस, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। बहुत ही शानदार, काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिए। और कई बार प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछा गया है साइकिल का आविष्कार, ऑप्शन में मैकमिलन मिलता है तो मैकमिलन करना पड़ता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। तीन आपके स्क्रीन के सामने आ गया, क्या देर का है, भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो आपको पता होगा भारत की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही। ऑप्शन आप देखोगे आराम से बता दोगे। और विश्व में बात कर लेते हैं कंचनजंगा तीसरे स्थान पर आती है, आपको पता होगा। माउंट एवरेस्ट की बात करें तो विश्व में प्रथम नंबर पे है, यह भी आपको पता होना चाहिए।
चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। चार आपके स्क्रीन के सामने आ गए। क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? सबसे पुराना वेद की बात करें तो ऋग्वेद होता है। और यह भी आपको पता होना चाहिए वेदों की संख्या कितनी होती है, वेदों की संख्या चार होती है। सबसे प्राचीन वेद की बात करें तो ऋग्वेद है। और आपको पता होगा संगीत का जनक किसे कहा जाता है? सामवेद को कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। पांच आपके स्क्रीन के सामने आ गया। क्वेश्चन देर का है भारत में राष्ट्र ध्वज में हरा रंग किसका प्रतीक होता है? हरा रंग आपको पता होगा खुशहाली यानी हरियाली का प्रतीक होता है। हमारी धरती का जो हम बात कर लेते हैं हरियाली का मतलब बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं धरती से संबंध और समृद्धि यानी खुशी का प्रतीक होता है। यानी ये आप सबको पता होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि छह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। दिल्ली किस नदी के किनारे बसा है? कितनी बार मैंने बताया दिल्ली है वो यमुना नदी के किनारे बसा है, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अयोध्या की बात करें तो वो सरयू नदी के किनारे बसा है, ये भी आपको पता होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। सात आपके स्क्रीन के सामने आ गया। क्या देखा है ध्यानचंद का संबंध कौन से खेल से? आपको पता मैंने बताया था हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं हॉकी, बिल्कुल उनका उत्तर सही, आराम से कर सकते हो ये क्वेश्चन तो। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। आठ आपके स्क्रीन के सामने आ गया। आनंद मठ के लेखक कौन है? आनंद मठ के लेखक की बात करें तो आपको पता होगा बंकिम चंद्र चटर्जी है, जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। दो आपके स्क्रीन के सामने आ गया है। झारखंड राज्य की राजधानी है, तो झारखंड की राजधानी आपको पता होगा रांची है, जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे डी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। उत्तर प्रदेश की राजधानी आपको पता होगा लखनऊ है, ये भी आपको याद रख लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। दस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। क्वेश्चन क्या दे रखा है भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन है? यानी द्वितीय राष्ट्रपति की बात करें, प्रथम की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, द्वितीय की बात करें तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, जो कि भारत के द्वितीय राष्ट्रपति और प्रथम उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। ग्यारह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। भारत सन में स्वतंत्र हुआ, यानी भारत आपको पता होगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ये बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। बारह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। क्या देर का है थार रेगिस्तान है वो किस देश में स्थित है? तो थार का रेगिस्तान आपको पता होगा जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं भारत और पाकिस्तान में होता है, आपको पता है भारत में मुख्यतः स्थित है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे डी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? ऊंट को कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। तेरह आपके स्क्रीन के सामने आ गया। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो विश्व के सबसे बड़ा पक्षी की बात करें तो आपको पता होगा शुतुरमुर्ग होता है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही, आराम से क्वेश्चन कर सकते हो।
भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर है, ये भी आपको याद रख लेना है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। चौदह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। पानीपत का प्रथम युद्ध किन के मध्य हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, आपको पता होगा। और जल्दी से सभी विद्यार्थी कमेंट करके बताएगा ये कब हुआ था, यह युद्ध कब हुआ था, ये आज आपको कमेंट करके बताना पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था। तो आपको पता होगा बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। पंद्रह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज आपको पता होगा, मैंने ट्रिक बताया था, ईट पग नाच या ईट पर नाच। तो ईट का मतलब होगा थॉमसन, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे जे जे थॉमसन, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉमसन ने की थी। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, मैं थोड़ा सा ट्रिक आपके सामने लिख देता हूँ। ईट पग नाच, प ग, प का मतलब प्रोटॉन गोल्डस्टाइन ने की थी, नाच, नाच का मतलब न्यूट्रॉन की चैडविक ने की थी, आपको पता होगा। और आपको पता कई बार पग लिखते हैं और कई बार पर भी लिखते हैं, तो प्रोटॉन की कई बार हम रदरफोर्ड भी देखते हैं और कई बार गोल्डस्टाइन भी करते हैं, तो ये आप सबको याद रख लेना। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। सोलह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। एक ही तत्व के, एक ही तत्व के परमाणु होता है जिनका पिंड, पिंड उनका अलग अलग हो। पिंड का मतलब क्या होता है? पिंड का मतलब होता है मास, मास का मतलब क्या हुआ? द्रव्यमान। तो ये हिंदी में तो थोड़ा सा मिसप्रिंट टाइप हम कह सकते हैं, हालांकि पिंड का मतलब द्रव्यमान होता है, आपको पता होगा। तो मास अलग अलग हो यानी द्रव्यमान अलग अलग हो, द्रव्यमान समान होता है उनको तो हम कहते हैं समभारिक, और जो द्रव्यमान अलग अलग होता है इसका मतलब वो समस्थानिक होंगे। कौन से होंगे? यानी उनका स्थान समान होगा, यानी क्या होगा? प्रोटॉनों की संख्या समान होगी। यह आपको ध्यान रख लेना। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं समस्थानिक, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। आराम से कर सकते हो, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन के सामने आ गया। एच टू ओ टू क्या है? तो इसे कहते हैं हाइड्रोजन परोक्साइड। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, ऑप्शन नंबर जो बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सी, हाइड्रोजन परोक्साइड का सूत्र होता है एच टू ओ टू। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, पानी का सूत्र होता है एच टू ओ। काफी सारे विद्यार्थी इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ध्यान रखिएगा एच टू ओ टू होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का सूत्र। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, अठारह आपके स्क्रीन के सामने आ गए। बिजली के वायरिंग के लिए निम्न में से कौन सा सबसे उपयोगी, सबसे ज्यादा उपयोगी की बात करें तो आपको पता होगा जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं तांबा, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। आपको पता होगा ज्यादा वायरिंग की जाती है वो तांबे के तार की की जाती है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं उन्नीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ भरा होता है? तो थर्मामीटर में आपको पता होगा पारा भरा होता है, जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही। कितनी बार मैंने ये क्वेश्चन आपको करवा दिया है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। क्वेश्चन आपको दे रखा है मिट्टी में पौधे उगाने के लिए का होना जरूरी है, यानी सबसे ज्यादा हम बात कर लेते हैं कौन से तत्व की आवश्यकता होती है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं नाइट्रोजन, बिल्कुल उनका उत्तर सही। आपको पता होगा नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए हम क्या डालते हैं, यूरिया जैसी खाद डालते हैं, आपको पता होगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कई बार एग्जाम में, और आपको पता है ये तो अभी तुरंत ही आया है तो आगामी एग्जाम में आने की बहुत ही ज्यादा चांस बन रहे हैं।
चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। इक्कीस आपके स्क्रीन के सामने है, सबसे हल्की गैस है। सबसे हल्की गैस की बात करें तो आपको पता होगा हाइड्रोजन होती है और दो नंबर पे कौन आएगी, हीलियम आएगी, ये आप सबको पता होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। बाईस आपके स्क्रीन के सामने आ गए, रोग प्रतिरोधक पेनिसिलिन, पेनिसिलिन कहां से प्राप्त होता है? ये क्वेश्चन हो सकता है थोड़ा टाइपिंग मिसप्रिंट हो उस पेपर में, मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन ऐसे होना चाहिए था। रोग जो हम बात कर लेते हैं प्रतिजैविक, रोग प्रतिजैविक जो पेनिसिलिन है उसकी बात कर रहा है शायद तक, क्योंकि वहां आपको पता है टाइपिंग मिसप्रिंट कई बार थोड़ी सी हो जाती है। रोग प्रतिरोधक हम बात कर लेते हैं पेनी हम बात कर लेते हैं पेनिसिलिन की बात कर रहा होगा शायद तक उसका ही बात कर रहा है। तो जो ऑप्शन में सी बता रहे हैं फफूंद, फफूंद का मतलब होता है कवक, तो आपको पता होगा कवक दे देता तो आराम से कर देते, कवक को ही फफूंद कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से सभी विद्यार्थी नोट कर लो। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। तेईस आपके स्क्रीन के सामने आ गया। क्वेश्चन आपको दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस के कारण होती है? वायरस के कारण आपको पता होगा सर्दी जुकाम होती है, वो वायरस के कारण होती है। जो ऑप्शन नंबर ये बता रहे बिल्कुल का उत्तर सही है, आराम से कर सकते हो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। चौबीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया। रक्तचाप होता है वो किस ग्रंथि द्वारा नियंत्रित किया जाता है? जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं एड्रिनल ग्रंथि या कहे अधिवृक्क ग्रंथि, हिंदी में कहे तो अधिवृक्क ग्रंथि कहते हैं। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल का उत्तर सही है। इससे एड्रेनलिन हार्मोन स्रावित होता है, ये भी आप सभी विद्यार्थियों को पता होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर 25 आपके के सामने आ गया, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर 25 का भी जवाब देने की कोशिश करेगा। लार के पाचन में मदद करता है, तो लार आपको पता होगा किसके पाचन में मदद करता है, स्टार्च के पाचन में मदद करता है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, अब मैं बताता हूं इस क्वेश्चन का जवाब हम कैसे करेंगे। तो आपको पता होगा कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है, थोड़ा सा आपको याद आ रहा है तो हम कई बार लिखते हैं स्टार्च और कई बार लिखते हैं सेल्यूलोज। क्या लिखते हैं? सेल्यूलोज। और सेल्यूलोज दिमाग में आता है, ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। फाइबर क्या होता है? सेल्यूलोज ही तो है बिल्कुल। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे? सी बता रहे हैं, फाइबर बिल्कुल का उत्तर सी। आराम से कर सकते हो, ऑप्शन के आधार पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना चाहिए था। और आपको पता है कई बार क्वेश्चन आ जाता है कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है, या तो ऑप्शन में मिलता है स्टार्च या मिलता है सेल्यूलोज, ये तो आप सबको पता ही होगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी बता रहे हैं फाइबर, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। छब्बीस आपके के सामने आ गए, ब्रोमीन एक है। ब्रोमीन आपको पता है तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल का उत्तर सही। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, मैंने कई बार आपको बताया, आपको बताता हूं तरल अवस्था या कई द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है, वो ब्रोमीन होती है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। सत्ताईस आपके के सामने आ गए, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? ग्रंथि नहीं, सॉरी, हड्डी कौन सी है? तो आपको पता होगा फीमर की हड्डी होती है, वो मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, और स्टेपिज जो कान की हड्डी होती है वो सबसे छोटी होती है। फीमर आपको पता है जांघ की हड्डी होती है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। अट्ठाईस आपके स्क्रीन के सामने आ गया है। क्वेश्चन दे रखा है, सांप किन प्राणी वर्ग में आता है? तो सांप आपको पता होगा सरीसृप के अंतर्गत आता है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। उनतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए, दो या दो से अधिक धातुओं के समांगिक मिश्रण को क्या कहते हैं? तो आपको पता होगा मिश्र धातु कहते हैं। जैसे आपको पता है कांसा है और पीतल है, ये क्या कहलाते हैं? मिश्र धातु कहलाते हैं धातुओं के समांगी मिश्रण को। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। तीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए, जो कि आपको पता है साइंस और जीके का पार्ट पूरा हो जाता है, मैथमेटिक्स का पार्ट शुरू होने वाला है। और मैथमेटिक्स के क्वेश्चन भी आप देखोगे तो आंकड़े भी हूबहू जो हमारी क्लास से मिलेंगे, आपको देख लेना, पूरी क्लास देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। भूकंप की तीव्रता पर मापी जाती है, तो भूकंप की तीव्रता आपको पता होगा रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आप मैथमेटिक्स का पार्ट शुरू करते हैं बिना देरी किए। क्वेश्चन नंबर इकतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया है। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर इकतीस का जवाब देने की कोशिश करेगा। तो आपको पता है अनुपात समानुपात का क्वेश्चन है, तो इसमें हम क्या करते हैं, मध्य पदों का गुणा बाह्य पदों के गुणा के बराबर कर देते हैं। तो तीन को एक्स से गुणा किया कितना आया, तीन एक्स आया। और बात कर लेते हैं आगे आठ गुणा छह, कितना आठ गुणा छह कर देंगे। अब आपको पता है इस तीन से काट दो कितनी बार कटेगा, दो बार, तो x बराबर आएगा आठ गुणा दो। X बराबर कितना आएगा, आठ गुणा दो आएगा। यदि आपका कितना आएगा, आठ दूनी सोलह। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, सोलह वाला बता रहे, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल का उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। बत्तीस आपके के सामने आगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, थोड़ी सी आपको गणना करनी थी। आपको देर का 440 का 45 प्रतिशत, इसका कैसे निकालेंगे, ये लिखा मैंने 440 और 45 प्रतिशत, प्रतिशत हटाते हैं, बट्टे में क्या लगाते हैं, 100 लगाते हैं। चलिए इसको हल करते हैं और आगे बात कर लेते हैं। प्लस लगा दिया मैंने, प्लस 450 का कितना, चौसठ प्रतिशत, चार सौ पचास का चौसठ प्रतिशत, ये मैंने क्या कर दिया, बट्टे में 100 लगा दिया। और आगे क्या दे रखा है, 1440 का, चलिए मैं लिख देता हूं 1440 का हम लिख लेते हैं यहाँ x प्रतिशत, कितना x प्रतिशत हटाया बटे में 100, क्योंकि प्रश्नवाचक की जगह मैंने क्या लिख लिया, x लिख लिया, और x की वैल्यू हमें निकाल दी। बिल्कुल ये से हम समझ लेते हैं क्वेश्चन को। अब बात कर लेते हैं, ये 100 आपको पता है सब में आ रहा है, तो 100 को हम डायरेक्टली काट सकते हैं क्योंकि आपको पता है बराबर में है और आपको पता है सब संख्या ये 100 बट्टे में सब क्या आ रहा है, इसका मतलब 100 को हमने हटा दिया। अब आप आराम से कर सकते हो। 440 को यदि आप 45 से गुणा करके देखोगे, जल्दी से सभी विद्यार्थी एक बार गुणा करके देखो तो ये आएगा अट्ठाईस हजार आठ सौ, कितना आएगा, अट्ठाईस हजार आठ सौ आएगा, बिल्कुल अट्ठाईस हजार आठ सौ, इतना ही होगा ना बिल्कुल। और आगे वाले को गुणा करेंगे तो आपको पता है सेम ही तो संख्या है, ये थोड़ा सा मतलब उथल पुथल किया है, बाकी संख्या तो सेम ही है, इसका मतलब सेम ही आएगा अट्ठाईस हजार आठ सौ। कितना आएगा, ये आया अट्ठाईस हजार आठ सौ। लिख दिया मैंने, आराम से कर सकते हो, सबसे आसान तरीका मैं बताने वाला हूँ। ये कितना है चौदह सौ चालीस, चौदह सौ चालीस और एक्स को गुणा किया, इसका मतलब चौदह सौ चालीस एक्स हमने लिख दिया। अब आपको पता है इन दोनों को जोड़ोगे, इन दोनों को जोड़ दो जल्दी से कितना आता है, तो आप जोड़ कर यदि देखोगे तो ये जल्दी से देखिएगा कितना आएगा, ये जीरो जीरो सोलह हासिल लगी एक, अब बात कर लेते हैं सोलह और सत्रह हासिल लगी एक और चार एक पांच, ये आएगा बिल्कुल। अब बात कर लेते हैं बराबर कितना, चौदह सौ चालीस एक्स। अब आपको पता है चौदह सौ चालीस का इसमें भाग लगेगा। पहले बात तो जीरो से जीरो आप काट दो और आपको पता चल रहा होगा कटेगा पूरा पूरा, कंफर्म है ये पूरा पूरा कटेगा। तो आपको पता है चार बार कटेगा और एक जीरो, ये एक सौ चौवालीस से ये पांच सौ छिहत्तर कितनी बार कटेगा, चार बार और एक जीरो, इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चालीस आ गई। जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सी। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको करके बताया, एक बार नोट कर लो। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं तैतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। प्रश्न चिन्ह की जगह क्या आएगा, बिल्कुल उसी तरह का क्वेश्चन है, इनको हल करना है। आपको पता है सात सौ, मैं इसको हल करके आपको बताता हूँ, सात सौ पॉइंट जीरो पांच और गुणा क्या करना है एक सौ पैंतालीस प्रतिशत, एक सौ पैंतालीस बट्टे में हम क्या करेंगे सौ करेंगे, बिल्कुल कर देंगे आराम से। और आगे बात कर लेते हैं प्लस में कितना, इनको गुणा करना आपको बाईस पॉइंट नौ नौ, बाईस पॉइंट नौ नौ गुणा पंद्रह पॉइंट पांच, कितना पंद्रह पॉइंट पांच, इनको आप हल कर लो आराम से और इसकी वैल्यू तो आपको निकाल दी हल करके। तो जल्दी से इन सबको यदि आप हल करके देखोगे तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, ज्यादा नहीं बताऊंगा, इनको हल करके आप देख लेना, क्योंकि आपको पता है ये पॉइंट वाले जोड़ बाकी गुणा भाग जो भी है आप हल करके देखोगे तो आपका ऑप्शन नंबर बी आएगा, क्योंकि यहाँ जगह आपको कम है पता, आपको यहाँ गुणा में करके आपको नहीं बता सकता। बाकी आपका तेरह सौ इकहत्तर पॉइंट ये वाला जवाब आएगा, आराम से आप कर लेना। पहले इनको हल कर देना, इनको अलग और इनको अलग अलग कर लेना, गुणा कर लेना और फिर इनको जोड़ देना, तो आपका जवाब आ जाएगा जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चौंतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखते कौन कौन स्टूडेंट इसका सही जवाब देने की कोशिश करते हुए थोड़ा ऊपर ले लेता हूं। आपको क्या दिए, एक मीटर तार से बने वृत्त का क्षेत्रफल बताओ। इसका मतलब आपको एक मीटर क्या दे दिए, वृत्त की परिधि दे दी। क्या दे दिए, परिधि दे दी। और परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है। टू पाई आर का वैल्यू आपको दे दिया, मैं लिखकर बता देता हूं कितना दिया आपको। एक मीटर का मतलब सेंटीमीटर में कहे तो सौ सेंटीमीटर, बिल्कुल यही तो है। अब आपको पता है दो गुणा दो गुणा बात कर लेते हैं बाईस बटा सात, पाई का मतलब कितना हुआ बाईस बटा सात और गुणा में आर बराबर आपको कितना दिया सौ। इसका मतलब हम आर को इधर रख के पक्षांतर करके किसका आर की वैल्यू निकालेंगे, तो आर की वैल्यू कितनी आएगी मैं आपको काट पीट करके हल करके बताता हूं। तो पहले तो आपको पता है कट रहा है वो काट देते हैं, तो आपको पता है यहाँ इस दो से काट दो कितनी बार कटा सौ पचास बार। और अब बात कर लेते हैं बाईस को कितनी बार ग्यारह बार, और ये कितनी बार कटा पच्चीस बार दो से, ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। तो आपको पता है कितना आर बराबर आएगा पच्चीस पच्चीस गुणा में कितना, पच्चीस गुणा में सात बट्टे में ग्यारह, ये आर की वैल्यू आएगी। ये किसकी वैल्यू आएगी, आर की वैल्यू आएगी। मैंने इसको हल नहीं किया क्योंकि आपको पता है हम पाई आर स्क्वायर निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है तो हमें काटना भी है। तो आराम से ये मान आप एक बार रख दो। तो आपको निकालना क्या है, क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल आपको पता है क्या आता है, पाई आर स्क्वायर होता है। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। इसका मतलब हम लिख देते हैं बाईस बटा सात पाई आर का स्क्वायर। Are का मान ये आपको ऊपर दे रखा है मैंने, पच्चीस गुणा सात, पच्चीस गुणा सात बट्टा कितना ग्यारह, इसको दो बार रखना आर का स्क्वायर, दो बार पच्चीस गुणा सात बट्टे में कितना ग्यारह, इसको दो बार रखना क्योंकि पाई आर स्क्वायर होता है। अब इसको काट पीट करके आप हल कर लो जल्दी से। ये सात से सात मैंने काट दिया और ये ग्यारह दूनी कितनी, दो बार कटा ना ग्यारह से, बिल्कुल ऊपर कितना है आपको पता है, ये हो गया पच्चीस दूनो पचास गुणा पचास गुणा, ये जो भी आपको पता है पच्चीस सत्ती कितना होता है, जो गुणा कर दो आप पच्चीस गुणा सात बट्टे ग्यारह। इनको आप हल करके देखोगे ना, पहले इनको ऊपर वाले को गुणा कर दो फिर ग्यारह का भाग दोगे तो ऑप्शन नंबर आपका डी सी राइट होगा, सात सौ पचानवे पॉइंट पैंतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्वेश्चन मैंने पीछे भी आपको करवाया था, आपको पता है आंकड़े भी गणित के हमारे सेम आ रहे हैं, इसका मतलब कुछ तो कुछ हम आपको अभ्यास करवा रहे हैं। इसी कारण बच्चों को पता है, एक बच्चा मेरे पास कॉल कर रहा था, सर मैंने ये क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पढ़ा था इसलिए मेरे उत्तर भी याद था तो डायरेक्ट मैंने करके आ गया हूँ। तो आपको पता है यदि आप रेगुलर प्रैक्टिस हमारे साथ करोगे तो आपका क्वेश्चन गलत हम नहीं होने देंगे, मैथमेटिक्स के भी आंकड़े आपको सेम मिलाकर दिखाएंगे। और जो विद्यार्थी हमारी रेगुलर क्लास लेता है उसको पता भी है क्वेश्चन सेम टू सेम मैंने पहले भी करवा रखा है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन में बात कर लेते हैं। पैंतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया, दस है, बीस है, तीस है, चालीस है, पचास का औसत बताओ। औसत आपको बताए राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। अब आपको बताया अंतर समान है, अंतर समान हो तो बीच वाला क्या होगा, औसत होगा। तो कितना आएगा, तीस आएगा। आप डायरेक्ट कर सकते हो, अंतर समान हो तो बीच वाला आपका क्या आएगा, एवरेज आएगा। ये ऑप्शन में जो सी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, छत्तीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। आपको क्या यदि पांच प्रतिशत वार्षिक दर के हिसाब से तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज आपको दे दिया है तो मूलधन बताओ। तो मूलधन मैंने बता रखा आपको क्या होता है, मूलधन बराबर होता है ब्याज गुणा सौ। क्या, ब्याज गुणा सौ बट्टे में क्या होता है, ब्याज गुणा सौ। ये सूत्र नोट कर लो जिनको पता नहीं है, मैंने हालांकि टॉपिक वाइज में करवा रखा है। बट्टे में क्या होता है आपको पता होगा, दर गुणा समय। क्या होता है, दर गुणा समय, ये आप सबको पता होगा, समय होता है। अब डायरेक्ट इसमें रख दो, आराम से उत्तर आ जाएगा। तो ब्याज कितना है, एक सौ अस्सी है, और बात कर लेते हैं गुणा में सौ लिख दिया मैंने, और बट्टे में दर कितनी दी है, दर आपको दिए दिए तीन, और गुणा में कितना दर कितना दिया है, पांच दिए, सॉरी दर कितनी दी है, पांच दिए, और गुणा में तीन यानी समय, ये आपको पता है। अब काट दो इनको, तो इसको काट देते हैं, तीन से कितनी बार कटा, साठ बार कटा, और आपको पता होगा पांच से काट देंगे, बारह पांच कितना होता है साठ, और बारह गुणा सौ का मतलब आपका जवाब आएगा बारह सौ। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बारह सौ वाले बता रहे हैं। ये क्वेश्चन भी सेम मैंने करवा रखा है, यदि आप रेगुलर क्लास लेते हो तो। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं सैंतीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए, जो कि हमारी क्लास का एक्यूरेट क्वेश्चन आपके एग्जाम में उठा है। आपको मैंने क्या दे रखा है, चौसठ की घात कितनी दी है, दो बटे तीन, और उसकी घात कितनी है, एक बटे तीन है। तो मैंने बताया था घात के ऊपर घात होती है, कोष्टक लगा के घातों को क्या करते हैं, गुणा करते हैं। तो ये कैसे दिया था, बिल्कुल एक बटा दो, इनको गुणा कर देते हैं घातों को, तो ये दो से दो कट गया, इसका मतलब चौसठ की घात कितनी बची, दो से दो काटने पर चौसठ की घात एक बटे तीन बची। एक बटे तीन का मतलब चौसठ का क्या निकालना, घनमूल, और चौसठ का घनमूल आपको पता है चार आता है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, ऑप्शन नंबर जो ये बता रहे बिल्कुल का उत्तर सी। ये क्वेश्चन में मैंने सेम टू सेम आपको क्लास के अंतर्गत करवाया था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अड़तीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया, जो क्वेश्चन आपको पता है दो सौ बारह का वर्ग निकालना। तो ये क्वेश्चन तो वैसे आप वर्ग निकालना था आराम से कर सकते हो, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर भी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है, आराम से आप गुणा कर लेना। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं उनचालीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया। एक वृत्त की परिधि अट्ठासी मीटर है, तो इसकी त्रिज्या ज्ञात करो। त्रिज्या आपको पता है, पहले बात कर लेते हैं परिधि का फॉर्मूला होता है two pi R. Two pi R की वैल्यू आपको कितनी दे दी, अट्ठासी दे दी। तो हम लिख देते हैं दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात रखते हैं और गुणा आर और बराबर में कितना, अट्ठासी। आपको पता है बाई दूणु कितना होता है, चौवालीस दूणु अट्ठासी, दो बार कटा, आर बराबर आएगा सात गुणा में दो, सात गुणा में दो यानी चौदह। बिल्कुल जो चौदह वाला बता रहे ना बिल्कुल का उत्तर सही, आराम से कर सकते हो। जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल का उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया, क्या दे रखा है, एक आदमी ने अपने वेतन का दस प्रतिशत जीपीएफ में लगाता है, दस प्रतिशत जीएफपी जीपीएफ में लगाता है। यदि जीपीएफ देने के बाद उसका जो मासिक वेतन है वो इतना है, तो आपको बताना है उसकी मासिक जीपीएफ कितना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। तो पहले बात कर लेते हैं उसका कुल वेतन कितना है, सौ, कितना सौ प्रतिशत मान लेते हैं हम। और आपको पता है जीपीएफ में कितना लगाएगा, दस प्रतिशत लगाएगा, तो आपको पता है इसके पास कितना रह जाएगा, इसके पास रह जाएगा नब्बे प्रतिशत। कितना, नब्बे प्रतिशत। अब आपको क्या दे रखा है, किसकी वैल्यू दे रखी है, यह तो हुआ उसका टोटल वेतन और उसका दो भागों में बांट दिया हमने, क्योंकि एक दस प्रतिशत तो उसका जीपीएफ में चला जाता है और नब्बे प्रतिशत उसके पास रह जाता है। आपको वैल्यू किसकी दी है, आपको वैल्यू दी है उसके पास कितना रह जाता है, तेरह हजार पांच सौ रुपए। इसका मतलब नब्बे बराबर आपको कितना दिया, तेरह हजार तेरह हजार पांच सौ रुपए, बिल्कुल यही दिया है। तो आपको पता है एक बराबर निकालेंगे तो एक बराबर आपको पता है नब्बे भाग में आएगा, और आपको कितने बराबर निकालना, आपको कहा जीपीएफ की वैल्यू बताओ, तो आपको पता है दस गुणा में कर देंगे, क्या कर देंगे, दस कर देंगे। अब आपको पता है जीरो से जीरो मैंने काट दिया, नौ का भाग दो, तो नौ का पहले एक बार गया, फिर कितनी बार, पांच बार, और दो शून्य यानी पंद्रह सौ रुपए। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, डी बता रहे, बिल्कुल का उत्तर सही है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, आप आराम से कर सकते हो।
चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं इकतालीस आपके स्क्रीन के सामने। दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, पांच का वर्ग और आगे आएगा छह का वर्ग। और छह का वर्ग आप सबको पता होगा कितना होता है, छत्तीस होता है। तो आप आराम से कर सकते हो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल का उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बयालीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए। 250 किलो आम का मूल्य आपको दे दिया है, तो 555 किलो आम का मूल्य बताओ। तो आपको पता है 250 किलो का मूल्य कितना दिया, 250 केजी का मूल्य आपको दे दिया बिल्कुल अड़तीस हजार रुपए। कितना, अड़तीस हजार रुपए। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आराम से कर लोगे आप। अब बात कर लेते हैं, हम निकालेंगे एक केजी का, और एक केजी का कितना आएगा आपको पता है अड़तीस हजार बट्टे अड़तीस हजार बट्टे में क्या लगाएंगे हम, 250। कितना, 250। और आपको कितने केजी का निकालना है, आपको निकालना है 555 का। तो जल्दी से कर दो, पांच को पचपन से गुणा। अब आपको पता है जो कट रहा है वो काट देते हैं हम। तो आपको पता है ये जीरो से जीरो मैंने काट दिया, और आपको पता है ये पांच से काट देते हैं, ये 111 बार कटा, और ये पांच से गुन्नी पान कितना होता है, पचानवे होता है, और गुन्नी दूनी कितना होता है, अड़तीस होता है। तो 200, बिल्कुल 200 गुणा में 111 आपका उत्तर आएगा, 200 गुणा में 111। अब आपको पता है आराम से कर लोगे, दो तो शून्य लगा दो, और आपको पता है दो शून्य लगाने के बाद कितने दुए लिखने पड़ेंगे, तीन दुए। इसका मतलब आपका आएगा बाईस हजार दो सौ रुपए। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बाईस हजार दो सौ रुपए बता रहा है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल का उत्तर सी। आराम से कर सकते हो, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपके स्क्रीन के सामने आ गए, जो कि मैंने पहले भी आपको करवा रखा है सेम ही आंकड़ों का। दो संख्याओं का गुणनफल आपको दे दिया इतना, एलसीएम और एचसीएफ आपको दे दिया, क्या दिया आपको दिया, एचसीएफ दे दिया, एलसीएम आपको निकालना है। तो आपको पता होगा एचसीएफ गुणा एचसीएफ गुणा एलसीएम क्या होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है, यानी एक गुणा बी होता है, आपको पता होगा। तो मान किसका दे रखा है, इसका मान आपको दे दिया कितना, पंद्रह, और गुणा में एलसीएम हम लिख देते हैं क्योंकि ये हमें निकालना है। और बात कर लेते हैं इन दोनों का गुणा भी आपको दे दिया कितना, आपको दिया सैंतालीस सौ पच्चीस। अब आपको पता पंद्रह से काट दो, ये पंद्रह से कितनी बार कटेगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, फिर दो बचा पंद्रह एकम पंद्रह, फिर बात कर लेते हैं पचहत्तर यानी पंद्रह पॉइंट पचहत्तर, आपका आएगा तीन सौ पंद्रह जवाब। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करवा दिया था, जो कि सेम टू सेम आपके एग्जाम में आया है सत्ताईस दिसंबर को जो पेपर हुआ है उसमें। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चौवालीस आपके के सामने आ गए। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर चौवालीस का जवाब देने की कोशिश करिएगा, कई बार मैंने आपको करवा दिया है। एक ट्रेन पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, गति से चल रही है, तो आपको बताना है यह पैंतालीस मिनट में कितने किलोमीटर सफर करेगी। तो आपको पता है साठ मिनट में कितनी कर रही है, एक घंटे का मतलब है साठ मिनट, तो साठ मिनट में कितनी कर रही है दूरी तय, आपको मैंने बताया था पचहत्तर, बिल्कुल पचहत्तर रख लिया हमने, पचहत्तर किलोमीटर। अब आपको पता है कितनी हम पहले निकालेंगे एक मिनट का, तो एक मिनट का आएगा पचहत्तर बट्टे में कितना साठ, और आपको पैंतालीस मिनट का निकालना है, गुणा में क्या करेंगे पैंतालीस।
अब आपको पता है पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौको साठ। और अब बात कर लेते हैं पचहत्तर गुणा तीन यानी पंद्रह अस्सी लगी एक यानी दो सौ पच्चीस बट्टे में चार। और भाग देख के देखोगे छप्पन पॉइंट दो पांच आएगा, जो कि काफी सारे विद्यार्थियों के आंकड़ों के उत्तर भी याद थे, तो उन्होंने डायरेक्ट करके आगे जो हमारे साथ रेगुलर क्लास लेते थे। क्वेश्चन नंबर डी आपको ऑप्शन नंबर डी बता रहे ना, छप्पन पॉइंट दो पांच बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पैंतालीस जो कि बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ए प्लस बी के फॉर्मूले के आधारित क्वेश्चन है। यहाँ आर और एस दे दिया है, हमने आपको करवाया था ए और बी लेकर, तो इतना ही अंतर उन्होंने किया, बाकी सेम ही क्वेश्चन आपको पता होगा। मैंने फॉर्मूला कई बार आपको लिखा दिया है, यानी ए प्लस बी कह दो या आर प्लस एस कह दो, इसमें कोई खास अंतर आपको नहीं दिखाई देगा। तो आपको पता है मैंने फॉर्मूला लिखाया था क्या, ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर होता है क्या होता है, A square, A square plus में क्या बी स्क्वायर और प्लस में टू ए बी होता है, प्लस में क्या होता है टू ए बी होता है। ए बी की जगह यहाँ आर और एस आ गया, बाकी कोई अंतर नहीं है। आराम से कर लो आप। ए प्लस बी यानी आर प्लस एस का मान आपको दे दिया कितना, माइनस आठ का कितना, माइनस आठ का स्क्वायर लगा देते हैं बिल्कुल, और बराबर में इसका मान आपको निकालना है, इसका मान निकालना है यानी आपको क्या निकालना है, R square plus S square आपको निकालना है, R square plus S square का मान आपको निकालना है, और प्लस में दो गुणा दो गुणा में आपको कितना रखना पड़ेगा, ए बी, ए बी का मान आपको दे दिया, आर एस का मान दे दिया माइनस के बारह, बिल्कुल कितना दिया माइनस के बारह दिया। आप आराम से इनको हल करो, उत्तर आपका आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं, आपको पता है यह हुआ चौसठ, कितना चौसठ, और ये वैल्यू हमें निकालनी है तो इसको मैं एक बार इसका ऐसे लिख देता हूं डायरेक्ट, और ये बारह दूनी कितना हो गया चौबीस, और माइनस का चौबीस ना, और ये इधर जाके प्लस में हो जाएगा, तो चौसठ प्लस में चौबीस आपका जवाब आएगा, चौसठ प्लस में चौबीस आपका जवाब आएगा, कितना आएगा आठ, और फिर बात कर लेते हैं आठ, अट्ठासी आपका जवाब आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे हैं, सी बता रहे, बिल्कुल का उत्तर सी। आराम से कर सकते हो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि रीजनिंग का पार्ट शुरू हो गया छियालीस नंबर से। सेम ही क्वेश्चन जो कि आपको पता है नाम चेंज किया, यहाँ पेड़ लिख दिया और मैंने करवाया था एक छात्र का। पेड़ की एक पंक्ति में एक पेड़ का बाएं छोर से सातवां स्थान है, बाएं से सातवां है और दाहिने से चौदहवां है, तो आप बताना पंक्ति में कुल कितने पेड़ है। तो आपको पता है सात प्लस हम कितना करेंगे, सात प्लस चौदह किया कितना हुआ आपको पता है इक्कीस, और इक्कीस में से एक कम कर देते क्योंकि उस पेड़ की गणना दो बार हो रही है, इसका मतलब आपका जवाब कितना आएगा बीस आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बिल्कुल डी बता रहे, बिल्कुल का उत्तर सही है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिया। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं सैंतालीस आपके स्क्रीन के सामने आ गया है, Z A Y B X C और डब्ल्यू डी, आगे आपको पता है वी ई आएगा, क्या आएगा वी ई आएगा, जो कि जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे हैं, बिल्कुल सी बता रहे हैं, बिल्कुल उनका उत्तर सी है। ये क्वेश्चन भी आपको आंकड़े सेम मिल गए, देखो आपको कितनी खुशी होती है बच्चों को जब सेम टू सेम ऑप्शन और आंकड़े सेम रीजनिंग में आपको मिलते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, इसीलिए तो आपको पता RJ KISHAN EDUCATION के आंकड़े सहित मिलते हैं, इसी कारण आपको पता है इंडिया में नंबर वन है।
अगला क्वेश्चन नंबर अड़तालीस आपको दे रखा है, पी माँ है के की, पी किसकी माँ है, के की माँ है। बिल्कुल बहुत शानदार है, आरेख बना के आप कर सकते हो। पी माँ किसकी है, के की है। ये लिखा पी और ये स्त्रीलिंग है इसलिए मैंने गोल कर दिया। किसकी माँ है, के की। अब के के बारे में अभी पता नहीं है क्या है। आगे बात कर लेते हैं, आगे आपको क्या दिया है, आगे दिया है के बहन है डी की, के बहन है किसकी, इसका मतलब ये भी क्या है, स्त्रीलिंग है। किसकी बहन है, डी की। ये मैंने डी लिख दिया, डी के बारे में अभी पता नहीं है क्या है। डी पिता है, इसका मतलब डी क्या है, पुरुष है। पुरुष के लिए मैं हमेशा कहता हूं चौकोर कर दिया करो। ये डी पिता है किसका, जे का। जे को मैंने नीचे लिख दिया, जे का पिता है ये लिख दिया। अब आपको पता है ये दोनों क्या है, बहन भाई है, और ये आपको पता चल गया क्या है, जो बहन भाई होते हैं वो बराबर में रखे जाते हैं, माता पिता होते हैं ऊपर रखे जाते हैं, पुत्र होते हैं वो नीचे रखे जाते हैं। मैंने ये नियम आपको बताया। जे तो आगे क्या दिया, जे का, पी और जे का संबंध क्या है, पी और जे, ये तो रहा जे, जे जो भी है यहाँ हमें पता नहीं चला जे क्या है। एक मिनट एक मिनट में थोड़ा सा बता देता हूँ, जे के बारे में हमें पता नहीं चला, पुरुष है ये जो भी है, ठीक है। तो आपको पता चल गया जे और किसमें संबंध बताना है, जे और पी में बताना है। तो पी आपको पता है, ये जे के पिता कौन है, जे के पिता डी है, डी की बहन कौन हुई, के हुई। अब बात कर लेते हैं इस बहन का, ये मान लेते हैं क्या है, इसकी माँ है, तो इसका मतलब ये डी की भी क्या है, माँ है, डी की भी ये क्या है, माँ है। और जो पिताजी की माँ होती है वो हमारी क्या लगती है, दादी लगती है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल का उत्तर सही है। ये क्वेश्चन भी आपने देखा होगा, मैंने ए और बी लेकर आपको करवाया था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं उनचास आपके स्क्रीन के सामने आ गए। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर उनचास का भी जवाब देने की कोशिश करेगा। श्रेणी को पूरा करो, तो आप कोई भी अक्षर उठा के देखोगे, जैसे मैं यू को देखूं तो यू, वी, डब्ल्यू और एक्स, आपको पता है प्रत्येक तीसरा अक्षर आ रहा है, तीसरा आ रहा है ना दो छोड़कर। आपको पता है यदि ओ को उठाऊं मैं, यू पहले आर कर लेते हैं, आर के आगे क्या आता है एस और टी, आगे आपको पता है दो को छोड़कर तीसरा वाला आपको पता है यू आर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आपको पता है दो को छोड़कर तीसरा, इसका मतलब हम क्या लेकर देखते हैं, हम आई लेकर देखते हैं। तो आई, जे और के, आगे एल आ गया ना तीसरे वाला, इसका मतलब आपका जवाब क्या होगा, आई होगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पचास आपके स्क्रीन के सामने आगे, जो कि आपको पता है क्लोक को क्या लिखा है, उल्टा लिख दिया, क्लोक को यहाँ क्या कर दिया, उल्टा कर दिया। अब बात कर लेते हैं तो आपको स्टेपस को क्या लिखेंगे, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेगा। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल का उत्तर सही, उल्टा लिख दिया हमने। ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा, देखो एस पी ई टी एस, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। ये थी दोस्तों आज एक ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर की क्लास। जल्दी से सभी विद्यार्थी कमेंट करके बताएगा आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। इस क्लास में यदि आपके 40 प्लस राइट हुए तो आपकी तैयारी बेहतर है, और ज्यादा बेहतर पचास बटे पचास करने के लिए हमारे साथ रेगुलर जुड़ो। दावे के साथ कह सकता हूं पचास के पचास क्वेश्चन आप एग्जाम में करके आओगे, यदि हमारे साथ रेगुलर क्लास देखोगे, क्योंकि RJ KISHAN EDUCATION एक बात बात कह देता हूं आपको, इंडिया में टॉप वन पे इंडियन आर्मी की तैयारी करवाने वालों में, क्योंकि आपको पता है हम प्रत्येक अपडेटेड आंकड़े आपको प्रोवाइड करते हैं। एक दो क्वेश्चन को छोड़कर बाकी कोई क्वेश्चन में आपके प्रॉब्लम नहीं होती है। यदि अड़चास उनचास क्वेश्चन तो हमारा स्टूडेंट देखते ही कर देता है, एक दो क्वेश्चन यदि हमारी क्लास रेगुलर लेता है उस वजह से उसका हो जाता है, क्योंकि हम क्लास में इतनी चर्चा करते हैं कि बच्चों को दिमाग में सेट कर देते हैं। इसीलिए आपको पता है बच्चे कहते हैं सर आपके चैनल के माध्यम से हमारा सिलेक्शन हुआ है, बहुत सारे विद्यार्थियों का कमेंट आता है। और आपको पता है आगामी जो आर्मी की तैयारी करें उनके लिए बेहतर करने के लिए एक जनवरी 2021 नव वर्ष के उपलक्ष्य पर हम धमाकेदार आपके लिए ई बुक लेकर आ रहे हैं, जिसको बहुत ही भागीदारी रहेगी आपके एग्जाम में। और एक नया तोहफा आपको और मिलने वाला है, एक नया तोहफा और मिलने वाला है, उसके बारे में भी हम एक जनवरी को ही बताने वाले हैं। तो सभी विद्यार्थियों को कल शाम साढ़े आठ बजे लाइव आ जाना है। कल मैं उस ई बुक का रिव्यू करूंगा, उसके अंदर क्या आपको मिलेगा, कैसी ई बुक रहेगी उसका रिव्यू करूंगा और एक जनवरी को उसको लॉन्च करेंगे। तो सभी विद्यार्थियों को बढ़ चढ़कर अपने साथियों को बताना है, इतनी शानदार मैटर आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। चलिए दोस्तों आज के सेशन को यही समाप्त करते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द कीजिएगा, क्योंकि हम आर्मी के लिए रेगुलर क्लासेस प्रोवाइड करते हैं। चलिए आज के सेशन में इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।